हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं watermelon sharbat की रेसिपी। इसे बहुत से लोग प्यार mohabbat ka sharbat भी कहते हैं। इसको बनने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने ये एक लीटर दूध लिया है और इसको अब हमें गर्म होने देना है, उबाल आने देना है दूध में। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब इसे हमें मीडियम फ्लेम कर देनी है और ऐसे ही अभी चलाते रहना है। और इसमें अब हमें ऐड करनी है शुगर, चीनी। तो यहाँ मैंने देखिए एक कप चीनी ली है, दो दो सौ ग्राम है लगभग। आप मीठा अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हमें ये इलायची पाउडर ऐड करना है। मैंने छोटा आधा चम्मच इलायची पाउडर लिया है, थोड़ा ही ऐड करना है, इससे खुशबू अच्छी आ जाती है। और अब इसमें हमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करने हैं। तो यहाँ मैंने काजू, बादाम और पिस्ता लिया है। अब इन सबको हमें मिक्सी जार में डालकर पीस लेना है। देखिए मैंने इसको पीस लिया है। अब इसे हमें दूध में डालना है। तो अब इसको हमें हल्के हल्के ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है और चलाते रहना है साथ के साथ, जिससे इसमें लम्स नहीं बनेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इस तरीके से देखिए मैंने ये जो पाउडर बनाया था इसका, ड्राई फ्रूट्स का, उसको मैंने डाल दिया है दूध में और इसे अब खूब अच्छे से चलाना है। अभी हमें इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट और पकाना है और उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। इसी तरीके से हमें चलाते रहना है। तो देखिए अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देना है। तो देखिए दूध जो है ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें हमें ऐड करना है ये सब्जा के बीज। इसको मैंने दो चम्मच बीज को पानी में भिगो कर रख दिया था पंद्रह से बीस मिनट के लिए और इसमें मैंने एक चम्मच ही ऐड करा है। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं और इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें हमें rooh अफ़ज़ा ऐड करना है। तो देखिए मैंने यहाँ rooh अफ़ज़ा ऐड करा है बिना चम्मच के। आप चम्मच के अकॉर्डिंग दो बड़े चम्मच डाल सकते हैं। अगर उसके बाद आपका कलर फीका लगता है तो आप थोड़ा और rooh अफ़ज़ा उसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा थोड़ा करके rooh अफ़ज़ा डाला है और उसे मिक्स करा है। इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है इसे चलाते हुए। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है और इसको खूब अच्छे से मिला लेना है। और अब इसमें हमें ऐड करना है तरबूज, वाटरमेलन। तो मैंने यहाँ वाटरमेलन को बारीक कट कर लिया है और इसको अब हमें इसमें ऐड कर देना है। और देखिए थोड़ा हमें इस तरीके से चलाना है हल्के हाथ से।
तो देखिए sharbat बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे watermelon sharbat, दूध का sharbat, प्यार mohabbat ka sharbat कुछ भी कह सकते हैं। आप इसे एक बार पिएंगे तो बार-बार बनाएंगे। आप भी इसे इस इफ्तार एक बार ज़रूर बनाएं। अब हमें sharbat को गिलास में कर देना है और इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देना है। अगर आपको अभी सर्व करना है तो आप इसमें आइस क्यूब डालकर सर्व कर सकते हैं। देखिए अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप भी इस तरीके से एक बार घर पर ज़रूर बनाएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.